नमस्कार प्रिय दर्शकों, आप सभी के सम्मुख उपस्थित हूं आप सबके लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण विषय को लेकर। आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि हवन कुंड में सप्तजिह्वा कैसे बनाया जाता है। प्रिय दर्शकों, ये चित्र जो आप देख रहे होंगे ये सप्तजिह्वा है, यानी अग्निदेव के सात जो जिह्वा हैं, जिह्व जो माने गए हैं, वही सात जिह्वा है, जिसका निर्माण कुछ इस प्रकार से होता है। मैं आपको आज विस्तार पूर्वक बताऊंगा और साथ ही साथ सप्तजिह्वा कौन कौन हैं, उनका क्या नाम है, आप यह चित्र देख पा रहे होंगे। आज मैं आपको सप्तजिह्वा के बारे में बताने वाला हूं। प्रिय दर्शकों, पूर्व में एक कार्यक्रम में मैंने सप्तजिह्वाओं के नाम बताए थे। काली, कराली, मनोजवा, लोहिता, धूम्रपर्णा, स्फुलिंगिनी और विश्वरूपी। काली, कराली, मनोजवा, लोहिता, धूम्रपर्णा, स्फुलिंगिनी, विश्वरूपी, यह नाम मैं पूर्व के एक कार्यक्रम में बता चुका हूं। आज हम नाम सहित कैसे सप्तजिह्वा बनाते हैं और इसका क्या प्रभाव है, सप्तजिह्वा क्यों बनाने चाहिए, इसको विस्तार से समझेंगे। प्रिय दर्शकों, आप सबके ही घरों में प्रायः यज्ञ अनुष्ठान होते ही होंगे, आप लोग हवन करते या करवाते ही होंगे, तो आपको यह जानकारी अवश्य होनी चाहिए, क्योंकि हवन कुंड में सप्तजिह्वा बनाकर ही हवन करना चाहिए। तो यदि आप कर्मकांडी ब्राह्मण हैं या कर्मकांड को सीख रहे हैं या फिर आप यजमान हैं, तो भी ये जानकारी सभी को होनी ही चाहिए, ताकि आप यज्ञ कुंड में, हवन कुंड में सप्तजिह्वा का निर्माण कर सके या करा सकें। तो प्रिय दर्शकों, आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि सप्तजिह्वा बनाया कैसे जाता है, सप्तजिह्वा का निर्माण किस प्रकार से होगा। हम सबसे पहले इस चीज को समझते हैं कि यज्ञ कुंड में हमें सप्तजिह्वा किस प्रकार से बनाना है। प्रिय दर्शकों, जिस प्रकार से मैं बनाता हूं यह चित्र आप ध्यान पूर्वक समझिए, देखिए।
और इसी प्रकार से आप यज्ञ कुंड के मध्य लकीर खींचकर सप्तजिह्वा जो ये देख रहे हैं, इसका आप निर्माण कर सकते हैं। आप इसको बनाने के लिए आटा या हल्दी का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन आपको ठीक इसी प्रकार से बनाना है। आप इसको गिन कर देखिए, इसमें सात मुख हैं। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां। सात हैं जो पहला काली, दूसरा कराली, तीसरा मनोजवा, चौथा लोहिता, पांचवा धूम्रपर्णा, छठवा स्फुलिंगिनी, सातवां विश्वरूपी हैं। प्रिय दर्शकों, आइए हम समझते हैं सप्तजिह्वा का निर्माण क्यों करें। प्रिय दर्शकों, आप जब भी हवन करें, हवन कुंड में सप्तजिह्वा का निर्माण अवश्य करें। यही अग्निदेव की सात जिह्वा है, जिसके द्वारा अग्निदेव हवन की आहुति ग्रहण करते हैं। प्रिय दर्शकों, आइए समझते हैं सप्तजिह्वा का निर्माण कैसे करें। प्रिय दर्शकों, सबसे पहले आपको यहां से इस प्रकार से बनाना है। आप ये लकीर ऊपर ले जाइएगा, फिर नीचे लाइएगा, इतना हो गया। इसके बाद आप इस लकीर को यहां लाइएगा, फिर इसके बाद वापस यहां आना है, इसके बाद यहां, फिर यहां, फिर उसके बाद यहां पे। प्रिय दर्शकों, इस प्रकार से आपको लकीर खींचनी है। आप इसके लिए आटा या हल्दी पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इस प्रकार से यह लकीर बना सकते हैं। प्रिय दर्शकों, एक बार पुनः आप देखिए इसको, मैं यहां बना रहा हूं एक छोटा सा। यहां से आपको सबसे पहले ये वाला बना लेना है। इसके बाद आप यहां जाइएगा, फिर इधर, फिर यहां से इस वाले भाग में, फिर यहां से ये वाले भाग में, फिर यहां से आके आप इस वाले भाग में जुड़ जाइएगा। प्रिय दर्शकों, यह सात जिह्वा हैं जो हवन कुंड में बनाना अनिवार्य होता है। इसके बाद ही हवन प्रारंभ करने चाहिए। प्रिय दर्शकों, मैं कर्मकांड से संबंधित विषयों को आपको शुरू से बताऊंगा, आप निश्चिंत रहें। आप हमारे दर्शक हैं तो आप निश्चिंत रहें। मैं आपको पंचांग वेदी से लेकर हवन कुंड इत्यादि तक संपूर्ण जानकारी बताऊंगा। जो बड़े बड़े यज्ञ अनुष्ठानों में वेदियां बनती हैं, उन वेदियों के भी बारे में बताऊंगा। यज्ञशाला में जो स्तंभ होते हैं, उन सब ही स्तंभों के बारे में आपको बताऊंगा। आज मैं ये सप्तजिह्वा इसलिए बता दिया कि कैसे बनता है, क्योंकि मैं पूर्व के कार्यक्रम में सप्त जिह्वाओं के नाम आपको बता चुका था। काली, कराली, मनोजवा, लोहिता, धूम्रपर्णा, स्फुलिंगिनी और विश्वरूपी, आपको यह याद भी होना चाहिए। इसलिए मैं आज आप सभी के सम्मुख सप्त जिह्वा बनाकर आपको दिखाया कि आप इसी प्रकार से यज्ञ कुंड में सप्त जिह्वा का निर्माण करेंगे। हालांकि आपको ये वाली लकीर नहीं खींचनी है, आपको केवल इतना बना के छोड़ देना है। यानी अग्नि के सात जिह्वाओं के जो ये सात नाम हैं, ये सप्त जिह्वाओं को हमें हवन कुंड में स्थान देना है। इसके बाद यज्ञ कुंड में जो अन्य देवी देवताओं के स्थान हैं उनकी पूजा करने के बाद ही हमें हवन करना होता है। लेकिन यज्ञ कुंड के निर्माण करने के बाद हवन प्रारंभ करने से पूर्व हमें हवन कुंड में सप्तजिह्वा का निर्माण करना अनिवार्य होता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सप्तजिह्वा का निर्माण कैसे होगा, सप्तजिह्वा किस प्रकार से बनता है, आप समझ गए होंगे और यह कितना आवश्यक है आप समझ गए होंगे। क्योंकि हवन करने से पूर्व हवन कुंड में, यानी जब आप हवन कुंड तैयार कर लिए, उसमें सप्तजिह्वा का बनना बनाना अनिवार्य होता है। ये अग्निदेव के सात जिह्वाएं हैं। प्रिय दर्शकों, इनका नाम भी आप समझ गए होंगे। ये देखिए, सबसे पहला ये एक नंबर एक लिख लेते हैं, ये काली, ये दूसरा कराली, ये तीसरा मनोजवा, ये लोहिता, ये धूम्रपर्णा, ये स्फुलिंगिनी और ये विश्वरूपी। प्रिय दर्शकों, सप्तजिह्वा अनिवार्य है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सप्तजिह्वा का निर्माण कैसे होता है समझ गए होंगे और कौन कौन है सप्तजिह्वा यह भी समझ गए होंगे। आज मैं सप्तजिह्वा आपको बताया, ये आप कितना समझे इस विषय को, आपको बनाने आया कि नहीं, यह मुझे जरूर बताइएगा कमेंट सेशन में। प्रिय दर्शकों, हालांकि मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा, आप खुद से बना लेंगे, लेकिन आप इसका एक दो बार अभ्यास अवश्य करें ताकि आप इसको अच्छी तरह बना सकें। प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। आपसे पुनः फिर मुलाकात होगी एक नए विषय के साथ। नमस्कार।